दोस्तों, क्या कभी पुलिस ने आपको थाने पर बुलाया है? अगर आप थाने पे गए हैं तो किस तरह का एक्सपीरियंस आपका थाने पर रहा, ये कमेंट करके मुझे ज़रूर बताएं, क्योंकि आज की इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताने वाला हूं कि अगर पुलिस आपको थाने पर बुलाती है तो किस तरह से डील करना चाहिए इस सिचुएशन के अंदर, क्योंकि आम नागरिक घबराता है ऐसी परिस्थितियों से जहां पर पुलिस का इन्वॉल्वमेंट आ जाता है कि यार क्या करूं, कैसे करूं, किस तरह से डील करें। तो सबसे पहले तो हम ये समझ लें दोस्तों कि पुलिस किसी व्यक्ति को थाने पर क्यों बुलाती है। अगर किसी व्यक्ति को अगर पुलिस थाने पर बुला रही है, इसका मतलब सिंपल सा है, कॉमन सेंस की बात है, या तो उसने कोई कानून तोड़ा है या उसके खिलाफ कोई शिकायत पुलिस के पास गई है, ये तो कॉमन बात है। समटाइम्स ऐसा भी हो सकता है कि वो व्यक्ति किसी केस में गवाह हो तो गवाही के लिए ही बुला लेती है पुलिस थाने पर। आमतौर पर ये दो हैं जो हमें दिक्कत देने वाली चीज़ें हैं, या तो हमारे खिलाफ शिकायत है या हमने कोई कानून तोड़ दिया है। अब क्या करें साहब, पुलिस बुला रही है थाने पर। तो दोस्तों, अगर आपने गंभीर अपराध नहीं किया है तो टेंशन फ्री हो जाइए बिल्कुल। अब आप रिलैक्स होकर के ये सोचें कि आपने किया क्या है। एक्चुअल में अगर आपने गंभीर प्रकृति का अपराध किया होता ना तो पुलिस आपको कॉल भी नहीं करती और आपके घर आकर के आपको उठा करके ले जाती, गिरफ्तार करके ले जाती। दो कंडीशन हो सकती हैं, या तो किसी मामले में पुलिस को आपके ऊपर शक है कि यार आपका इन्वॉल्वमेंट हो सकता है, चलिए उसको बुलाते हैं, पूछताछ करते हैं, तो पूछताछ की नहीं कॉल आ सकता है। या आपके खिलाफ कोई शिकायत आई है, अब वो शिकायत सिंपल प्रकृति के अपराध की है, या फिर हम कहें ऐसे अपराध की है जो जमानती अपराध है, तब भी पुलिस आपको बुलाएगी। लेकिन आपको डरने की जरूरत नहीं है ऐसे मामलों के अंदर, पुलिस आपको गिरफ्तार नहीं कर सकती। और या फिर ऐसे मामले के अंदर आपके विरुद्ध मामला दर्ज हुआ जिसमें सात साल तक की सजा का प्रावधान हो, तब भी सुप्रीम कोर्ट की गाइडलाइन से पुलिस को दिशा निर्देश हैं कि ऐसे मामलों के अंदर अगर गिरफ्तारी की आवश्यकता नहीं है तो ऐसे व्यक्ति को गिरफ्तार नहीं किया जाए, सात साल तक के मामलों के अंदर भी गिरफ्तारी नहीं की जाए। अब, अब आप कहोगे कि सर गिरफ्तारी की आवश्यकता को कैसे समझे? देखो, गिरफ्तारी की आवश्यकता ये नहीं है कि पुलिस ने लिख दिया कि फला व्यक्ति भाग जाएगा, फला व्यक्ति गवाहों को डराएगा धमकाएगा, ऐसा मुझे शक था, शुबा था, ऐसे लिखने से नहीं चलेगा। पुलिस अगर कहती है कि फला व्यक्ति जो अपराधी है वो गवाहों को डरा था, डरा धमका सकता था, इस वजह से हमने उसको गिरफ्तार कर लिया, तो ये गलत बात है पुलिस की। पुलिस को वो बेस बताना पड़ेगा, रीजन बताना पड़ेगा कि भाई वो गलत गवाहों को डरा धमका कैसे सकता था, क्यों लगा। अब वो क्यों के लिए रीजन देना पड़ेगा।
अब वो रीज़न क्या हो सकता है एग्जाम्पल के तौर पे कि साहब इसने गवाहों को कॉल किया, कॉल करने के बाद धमकी दी, धमकी देने का ऑडियो गवाहों के पास है, तो ये कंडीशन हो सकती है। यह जस्टिफाइड कर रही है उस बात को। अब पुलिस ने लिख दिया साहब ये गवाहों को डराएगा धमकाएगा, इस चक्कर में हमने गिरफ्तार कर लिया, तो ये नहीं चलेगी बात, तो वो वाली चल सकती है जो मैं बता रहा हूँ आपको। तो कुल मिलाकर के बात समझ में आई, डरने की जरूरत नहीं है, रिलैक्स होकर के आपको पुलिस के पास जाना चाहिए, क्योंकि पुलिस या तो मैं बता रहा हूं आपको कि शक है आप पर, या किसी ने कोई शिकायत दर्ज कराई है लेकिन वो सम, सम, सिंपल प्रकृति के अपराध की है, या ऐसे अपराध की है जिसमें सात साल तक की सजा का प्रावधान हो। एग्जाम्पल ले लेते हैं पति पत्नी के मामलों के अंदर, जैसे 498 है आईपीसी के अंदर तीन साल तक की सजा का प्रावधान है, कॉग्निजेबल ऑफेंस है, पुलिस को गिरफ्तार करने का भी अधिकार है, लेकिन सुप्रीम कोर्ट का जजमेंट अर्नेश कुमार वाला ये कहता है सात साल तक के मामलों के अंदर। तो अब पत्नी जब छः महीने से मायके थी, दो साल से मायके थी, एक साल के मायके थी, वहां से जाकर के उनने शिकायत दर्ज करा दी, तो क्या पुलिस सीधा आके पति को गिरफ्तार कर ले? नहीं कर सकती। अर्नेश कुमार यही तो कह रहा है, राजेश शर्मा यही कह रहा है कि भाई आपको पहले ये देखना पड़ेगा कि एक्चुअल स्थिति क्या है मामले की। अब जब पत्नी छः महीने दो साल से वहाँ रह रही है या दो महीने से भी रह रही है, तब भी इतने समय से उसने एफआईआर दर्ज नहीं कराई, इसका मतलब ये है कि मामला सिंपल प्रकृति का है, तो गिरफ्तारी की आवश्यकता नहीं है। तो आमतौर पर आपने देखा होगा कि 41 ए सीआरपीसी का नोटिस दिया जाता है ऐसे व्यक्तियों को, खासतौर पर पतियों को। और देखो पतियों को तो थाने पर जाना ही पड़ता है, चाहे कुछ भी हो, पत्नी ने शिकायत कर दी तो जाना पड़ेगा भाई। तो ये नहीं है कि साहब मैं नहीं जाऊंगा, नहीं जाऊंगा तो ले जाना आता है पुलिस को, वो वाली बात भी है। और नेगेटिव इंपैक्ट पड़ेगा नहीं जाओगे तो, उनको रीज़न मिल जाएगा आपको ले जाने का थाने पर पकड़ करके, या गिरफ्तार करने का रीज़न मिल जाएगा सहयोग नहीं करोगे तो। तो कुल मिलाकर के ऐसे मामलों के अंदर चिंतित होने की ज़रूरत नहीं है, आपको थाने पे जाना है। अब पुलिस पूछताछ करेगी आपसे, तो पूछताछ में जो सवाल पूछ रही है उनके जवाब दें, इवन अपना पक्ष रखें कि भाई मेरे विरुद्ध फला व्यक्ति ने या मेरी पत्नी ने एफआईआर जो दर्ज कराई है वो गलत कराई है। एक्चुअल स्थिति तो ये है साहब, एग्जाम्पल के तौर पे पति कहता है कि साहब मेरी पत्नी दो साल से मायके गई हुई है और कई बार मैं लेने के लिए गया हूँ, कई बार मैं इसको लाने के प्रयास किया हूँ, मैं फला लोगों को मेरे साथ लेके गया हूँ, मेरे माँ बाप को ले गया, मेरे भाई को ले गया, मेरे पड़ोसियों को लेके गया, मेरे रिश्तेदार को लेके गया, जिन जिन का आप बता सकते हो उनके बारे में बता दें, और फला फला समय में गया था लेकर के, लेकिन ये घर वाले इनके भेजना नहीं चाहते। अब वो क्यों नहीं भेजना चाहते वो रीज़न ही बता दें आप, तो ये सिचुएशन हो गई। या फिर हम कहें दूसरी कंडीशन की फला व्यक्ति ने आपके विरुद्ध मामला दर्ज करा दिया किसी ने, आप दोनों की हाथापाई हुई थी, अब आपने तो शिकायत दर्ज नहीं कराई लेकिन वो पहुंच गया थाने पे, पुलिस वाले बुला रहे हैं आजा भाई थाने पे, तो अब आप भागोगे तो दिक्कत होगी ना, आपके विरुद्ध जाएगी बात कि यार भाग रहा है इसका मतलब गलती की है, बुला रही है पुलिस तो जाओ, एक्चुअल स्थिति बताओ कि सर मैं जा रहा था या मेरे साथ इसने अटैक करने की कोशिश की, लेकिन मैं थाने पे एफ I R दर्ज कराने इसलिए नहीं आया, मुझे लगा कि सिंपल मामला है इस चक्कर में, लेकिन ये दर्ज कराने आ गया सर, मैं भी मेरी भी शिकायत ले लो। एक्चुअल स्थिति तो ये है कि इसने मेरे पर अटैक किया था, मैंने अपना बचाव किया।
इसकी चोट कैसे लगी मुझे पता ही नहीं है, मैंने तो अपना बचाव किया, केवल इतना ही लिखना है अपन को, एक्सेप्ट थोड़ी करना है कि उसकी चोट आई है तो मेरे से आई है, ये भी होता है। तो कुल मिलाकर के पुलिस ने बुलाया है पूछताछ के लिए और आपसे अप, अपना पक्ष रखने के लिए, एक्चुअल स्थिति पता करने के लिए, तो अपनी बात जा कर के रखना चाहिए बिना किसी डर दबाव के, और बिना किसी वकील के भी जा सकते हैं। कॉन्फिडेंस अपने पास होना चाहिए। अगर आपने कुछ गलत नहीं किया है तो आपके साथ गलत नहीं होगा। अगर आपने कोई गंभीर प्रकृति का अपराध किया है तो जाहिर सी बात है पुलिस आपको, आप नहीं जाओगे तब भी उठा लेगी आकर के। और ये चेक भी करती है पुलिस, कई बार किसी भी शक होता है तो यार फला व्यक्ति को थाने बुलाते हैं, पता चल जाएगा आता ही नहीं आता। अब नहीं आता तो यार कुछ गड़बड़ है, वहीं शक की शक थोड़ा सा और मजबूत हो जाता है, और या फिर वो व्यक्ति जिसने अपराध किया है वो भागता है। एक और चीज़ मैं आपको बता दूं कि ये आपका अधिकार है, आप पूछ सकते हैं उस व्यक्ति से, अगर पुलिस आपको कॉल करके या किसी माध्यम से बुला रही है कि सर आप मुझे बुला क्यों रहे हो, मुझे अब बताओ सही वजह क्या है बुलाने की, पुलिस वाला आपको इन्फॉर्म कर देता है। जैसे कि भाई पत्नी ने आपके विरुद्ध शिकायत दर्ज कराई है, या फिर फला व्यक्ति आपके विरुद्ध एक शिकायत लेके आया, आपने उसके साथ मारपीट की है, या कोई पुलिस वाला नहीं बताता, लेकिन जिस व्यक्ति को पुलिस बुला रही है निश्चित तौर पे उस व्यक्ति को ये बात पता होती है कि पुलिस उसे क्यों बुला रही है। ये तो बहुत रेयर केस है, 99% उस व्यक्ति को पता होता है कि भाई पुलिस मुझे क्यों बुला रही है। बहुत रेयर केस है कि किसी व्यक्ति को पता ना हो। तो ऐसी स्थिति में घबराने की जरूरत नहीं है, आपको पुलिस के पास जाकर के अपना पक्ष रखना चाहिए। नहीं रखोगे तो ये लगेगा कि आपने कुछ किया है, आप नहीं जाओगे तो ये लगेगा कि कुछ गड़बड़ है, फला व्यक्ति क्यों बच रहा है हमारे पास आने से। तो बात समझ में आई होगी। अगर कंफ्यूजन है तो आप कमेंट करके सवाल कर सकते हैं। वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक करें, शेयर करें, ऐसे वीडियो देखने के लिए फॉलो करें दोस्तों। Thank you.